हेलो फ्रेंज वेलकम टो मैं चैनल टौय इंजोई अगर आप लोग मेरे चैनल को पहले बार देख रहे हैं तो फ्लीज सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बैल को क्लिक कीजिए ताकि आपको लेटेस वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे तो चलिए स्टार्ट करते हैं यह मैं आज पूरी बना रही हूँ छोले और खीर खीर मैंने मेरे मुदर इनला ने पहले से बना के रखा है तो खीर बनाना मैं नहीं दिखा रही हूँ और तो छोले बनाने के कर देंगे आ और कि मैंने ग्राइं कर लिया है तो वहसे मेरा गरम हो चुका है तो इसमें जो ग्राइन करके रखे तो उसको डाल देंगे और डिविदें पूंपेली और जो अलू है इसको पहले से उपर करे रखा हुआ है हालो का मैंने छिलका निकाल लिया है अब इसमें मसाला सब डालेंगे तो मैं यहाँ पे दो चमस धन्या पाउडर एक चमस हल्दी एक चमस लाल मिस पाउडर चिली पाउडर दो चमस मैं यहाँ पे सबजी मसाला डाला है और एक चमस जीरा पाउडर मिक्स किया है उसके बाद सब मसाले को अच्छे तरीकर से मिक्स कर लेंगे उसके बाद उसमें जो कटा हुआ आलू था उसको डाल देंगे और थोड़ा देर पकने देंगे इसमें थोड़ा देर पकने के बाद आलू पकने के बाद उसमें हम लोग जो चना है बाल के रखे थे उसको डाल देंगे थोड़ा से कम पानी लग रहा है, इसमें थोड़ा से और पानी मिक्स करूंगी तो मैं जाड़ाㅇस में ठीकाईड में कराशने गडिए भी सरी में बनाने के लिए मैंने आटा पहले से गोन के रखा था और उसको छोटा-छोटा गोला बना लिया है यह मेरा जो छोले है छोले और आलू बन गया है यह मैंने सारा पूरी बेल लिया है और ओयल भी गरम हो चुका है तो मैं डाल दे रही हूं तो यह था मेरा प्रेक्वास्ट पूरी और छोले और खीर खीर पहले से मेरे मौदर लिया बना लिये थे तो किचेन बहुत कंदा है तो इसको भी क्लीन कर लेंगे तो सारे बर्तन मैंने दो ले रही हूं खाना खाने के बाद मैं बर्तन दो रही हूं सिंग को भी थोड़ा साप कर लेंगे तो मैं ग्यास को पूरा अच्छे तरीके से साप नहीं कर रही हूं थोड़ा थोड़ा कपड़ा में साप कर ले रही हूं क्योंकि अभी मुझे थोड़ा तेर की बाद लंच भी बनाना है तो मैंने थोड़ा सा ही साप कर लिया है तो मेरा किचन साप हो गया है अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और लाइक कीजिए थैंक यू फर वाचिंग अगर प्लीज सापत्स